कि सुन पा रहे हो तो थम्स अप कर देना आय वेल्कम ओल फी तो लेर्ण करो क्लास 11 ने 12 मैं नेम इस बोकुछ शाबड़ा यहां पे क्लास 11 ए टुजए बिसन स्टेडिस कंप्लीट हो रहा है क्लास 11 ए टुजए एकॉनमिक्स यहां पे कंप्लीट हो रहा होगा सुबह की क्ला कुछ ग्लिच आ रहा था बट आयम शॉर अब पूरा सिस्टम पूरा पूरा सिस्टम हो चुका है सुन पा रहे हो तो थम्स अप करतो फिर हम सेशन स्टार्ट कर रहे हैं एक बार तुम नहीं बताते तो मुझे ही देखना पड़ता है यह सेशन चल रहा है तो एक बार सुन पार तो थम्स अप करतो यह स्टार्ट कर रहे हैं पॉपले प्राइविट एंड ग्लोबल एंटरप्राइज जो भी 2021 के अंदर अपने एक्जाम दे रहे हैं क्लास 11 सुएंस की आपे पडिम्लल भी बात हो रही है क्लास 11 तुम फूरा पूरा पूरा पेपर क्लास 11 जो भी आ पाइनल एक्जाम साब दे रहे होंगे सारा सारा हम यहां पर कवर कर रहे होंगे ग्लोबल एंटरप्राइज इस सिरफ 2021 सालों को निगरने अजरब इसको में कर नहीं है घवराने की कोई बात नहीं है मैंने तुम्हें पॉब्लिक कंपनी प्राइवेट कंपनी में डिफरें पॉब्लिक इंठक्राइज के अंदर जॉइन इंटक्राइज के इंटक कंपनी आती है कंपनी जो सकते हैं पॉब्लिक इंटरप्राइज कीज़ को ऊपरीट कर रही है उसके सारे के सारे operations government के purview के अंदर आ रही है उसको हम बोलेंगे public enterprise आज हम सबसे पहले public enterprise के बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो है departmental जाना नाम है मजा आगे बिल्कुल दूब गया में तो नाम में डिबार्टमेंटल अंडर्टेकिंग गवराओ मत है बहुत असान मैं सबसे पहले तुम्हें एक्जांपल देता हूं जो तुम्हारे नहीं दे रखके बगवान जाने क्यों नहीं रखके बटीक है एडूकेशन पर आप जरूर पढ़ना इसके रेलबेस इस वान एक्जांपल रेलबेस जानपल पोस्ट एंड टेलीग्राम ओफिस जो आपने सुनाओं दूरदर्शन पर मूवी आ रही है वो क्या है डिवार्टमिंटल अंडरटेकिंग है दूरदर्शन लिखो और लिखके आना जो भी टीचर तुम्हारा चेक कर रहा होगा मसा आजएगा उसको देखिए अच्छा दूर दर्शन भी है डिपार्टमेंटल अंडर्टेकिंग है बस हम बगवान से प्रे कर रहे हैं तुम्हें तो पता है किसी को पता हो या ना पता हो तुम्हें तो पता है अगली बार जैस पता है यह तो पता है यह पार्टमेंटल अंडर्टेकिंग इसके पहले हम पढ़ने वाले उसी फ्लो में चलेंगे मीनिंग फीचर मेरिट्स अंडिमेरिट्स हमारा यह पूरा का पार्ट खतम हो जाएगा रियलिसिटिकली इस पार्ट टू और प्राइबिट और बॉबल इ है और यह उन उन क्लासिस में से नहीं है कि 10-15 बेंट में सब पढ़ा दिया अराम से जितना में टाइम लेगा उतना समझेंगे उतना चलेंगे और अगर आधा गंटा लएगा आधा बढ़ेंगे पर मेरी गैरेंटी आपसे इतना ताइम नहीं लेगा लेस दन 15-20 मिंट में आपका ही पुरा पुरा और डिपार्टमेंटल अंडर्टेंगिंग सारा कदम हो जाएगा स्टार्ट करें चालू ओके डिस इस दी ओल्डेस इंपोर्टन है अब भाईया इंपोर्टन बात शुरू हो गई है दूरदर्शन हमने समझ लिया अरे दूरदर्शन के करेक्टरि पहली बात यह ओल्डेस्ट है और डिपार्मेंटल अंडर्टेकिंग देखो यह इस पर समझने वाली बात ही नहीं है पूई फैक्ट्ट्वल बात हो तो हमें क्या करना है रट लेना है पानी की तरह घोट लो अंदर और रट लो इसको बस दिस दी ओल्ड़ड़ज यह ओल् फॉड़जेश थीदेशने पॉड्लड़जेश ऑफ यह अंदर लाइव करते हैं और यह सब्सक्राइब इसमें इप्लॉय होंगे मिन फिक थरू होंगे जो भी इसमें सालेज जैंगी वह जायंगी गवर्मेंट से एक बजट होता है जिसमें वो सलडी दे रहे हैं है को departmental undertaking season work कर रहा है इन शौर्त जितने भी आख के जितने भी आख के जितने आख के departmental undertakings ए उसका सारा का सारा कसारा revenue सारा का सारा recruitment operations sales a to z जितने Psychology। जितनी भी organizations तुम व्रकिंग शतकते हो सारी आधिए किसी किसी ministry के अंदर अब वो ministry का पार्ड भी हो सकता है या मिनिस्ट्री का एक्स्टेंशन भी हो सकता है और लास्ट अब बॉर्मिट फॉप्लिक वेलफेर के लिए काम करती है बट जब वो जो गॉप्रमिट की वर्किंग उसको स्मूथ करने का भी काम कर रही है जो यह अंडेटेकिंग की अमगात करें एंपर एक्जांपल गॉप्लिटेश ने सब्सक्राइब करने के लिए यहां पर कोई पॉप्लिक वेलफेर की बात नहीं अब यह बोल रहा है कि जितने भी डिपार्मेंटल अंडेटेकिंग इस्टाइबलिश की जा रही है वह एक इंटीग्रल पार्ट है गॉप्लिक का अच्छे से फंक्शन करने के लिए अब सब्सक्राइब किसी को पॉलिटिकल पार्टिक मत मान लेना तो गॉप्लिक जेनरल टर्म है यह मत बोलना कि हाँ बीजेपी की गवर्मेंट है तो बीजेपी की डिपार्मेंटल अंडेटेकिंग इस इसको तुम ऐसे लेख सकते हो इन्डिपेंडन्ट ऑफ हूसो एवर इन्डी पार्ष इंडिपेंडिट है वह तो नॉर्मल सरकार की है अब सरकार चयों जो कॉंग्रेस की हो बीजेपी की हो किसी की ङुट सरकार हो इन्शॉट मारे च्छ到底 है वह गवर्मेंट्टल moderate on the fact कि वह सकता कुछ भी मुझे सरकार हो गई तो हम बोओ सकता में कि स्मून कर रही है Commerce chois को के खर बुष्टर कर रही है उसकी यंठिण को रही है मैंसे जारा हूं क्योंकि government को लोग सोचते है government for example current government कुछ और होता है political party जो government form करती है वो कुछ और होती है तो कोई बीजेपी Congress नहीं होगी सिरफ government है यहाँ पर government establish कर दी है और departmental undertakings will stay as it is चाहे इस पर कोई भी political party government form कर रही है ठीक है सही है फिर इसके characteristics characteristics पढ़ना slash features पढ़ना बहुत relevant हो जाता है बहुत हो जाता है अभी तो हमने premise पढ़ा कि कहां से आई oldest है traditional है वो क्या-क्या काम करती है समझ आ गया अब हम इसके main features पढ़ने वाले है चार features पढ़ेंगे और बहुत important है आपके final exams point of view इसे काफी important है features merits merits इसे important है मैं बताता हूं क्यों कि यह पूरा पूरा इस chapter में मसा तीन ही तो भीजें आपको इस पूराइब अपढ़नेंटेकिक अज़ें दो सेक्टर जो आपका public enterprise के अंदर जो आपका public enterprise के अंदर तीन चीज़े लाए करती है ना उन्हें पढ़ा था तो सबसे पहली जो हम पढ़ रहे हैं वह departmental undertaking उसके अलावा जो दो अलग public enterprise है उसके भी सेमी फ्रों हम पढ़ रहे होंगे meaning क्या है features क्या है merits क्या है तो स्टार्ट करते हैं फंडिंग अब मैंने आपको बताया है recruitment उनको पैसा कौन देगा फंडिंग का सहेगी फंडिंग अमेशा गोवर्मेंट करती है और गोवर्मेंट फंडिंग कहां से उठाती है गवर्मेंट के पास एक टेखाना होता है ट्रेजर होता है जहांसे वह करती है तो इन शॉट यहां पर बात सीखने वाली यह है फंडिंग कहां से आती है इन सब की वर्किंग के लिए अब भाईया रेल्वेस तुम चला रहे हो रेल्वेस में एक्स्पेंसिल बहुत जादा है रेल्वेस के इंप्लॉइस को तुम्हें शैल्दी देनी है रेल्वेस का रेवेन्यू तो आई रहा है पर एक्स्पेंडिशर भी तो उसको पंड कौन सा करता है उसको अनिशन फंडिंग देती है गवर्मेंट रजीनी और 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 प्रपोर्शन बजट और गवर्मेंट ओस अप डिबेल तो अगरमने टिविटिटी इन सबकर यह इसको तुम क्या बोशकते हो कि प्रप्राइबंडेंडेंडेंडेंट बॉडी के तरह काम बरती है इंडेडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड प्राइवेट प्लेर्स नहीं चला रहे इसको गवर्मेंट चला रही है तो नॉर्मली ऑडिटिंग भी होगी अकाउंटिंग भी बुक्सफ अपाउंट भी प्रिपेर होंगी फिर आगे जितने भी हमारे ओडिटर्स हैं जितने भी हमारे सीए हैं वो इसको वेरिफाई अब जो हमने फर्स केस में डिक्रस्टेंग प्रिमस में डेखो वही पॉइंस रिपीट हो रहे हैं बस थोड़े स्रक्चर फॉर्म में दे रखे सर एंप्लॉईस को सालडी कहां से मिलेगी गवर्मेंट बजट से हमने फर्स पॉइंट में पढ़ा उनको बोलते क्या है यह क्या कि गवर्मेंट उस पर इस विथा उनको बोलते हैं गॉइंट चुन कटिशन कंदिशन उनको क्या क्या मिलने वाला है क्या क्या इस ऑनको कर नी पड़ें की गवर्मेंट के नतर है के वो सेम होती है जैसे को ही भी अलग employee, कोई भी employee government अंदर काम करता है, सब की सब सेव होती है, ये बोल लगता है, government servants बोलते हैं, इसमें main point है, government servant बोलेंगे, recruitment बिल्कु सेम, recruitment और condition of service बिल्कु सेम ऐसी होती है, जैसे किसी भी government employee की हो रही होती है, और last, they are accountable to the ministry, बहुत important point है, they are always accountable to the ministry, since their management is directly under the concerned ministry, जिस भी ministry के अंदर इनको employ किया जा रहा है, ये accountable है, ये answerable है, they have to answer that ministry, ये कोई काम हुआ या नहीं हुआ, तो जिस भी, for example, finance ministry ने बोल दिया, कि हमें 10 employees रही हैं, वो 10 employees, finance ministry के अंदर काम बरेंगे, तो finance ministry के अंदर जब काम बरेंगे, तो finance ministry अंदर है, सीधी बात ये बहुत किये, अब जैसे railway ministry अलग है, railway ministry अलग है, road and transportation ministry अलग है, तो कोई भी departmental undertaking अगर खुलती है, और वो railway ministry के अंदर आती है, तो railway ministry को ही accountable है, railway ministry को report करेंगे, ये निए कि अपना PM के पास जा रहे है, आजो भाईया, PM साफ, हाज हमने ये किया, हमारी salary नहीं आई, ता है हमारी salary, घबराना मत, ऐसा नहीं होता, जिस भी ministry के अंदर वो employ हुए हैं, उस ministry को accountable है, उस ministry को ही answer करेंगे, मैंने example देजिए, जिसे road and transportation, similarly I'm sure features समझ आ गए होंगे, let's start with merits, merits आजम करने वाले सारा topic खतम करते हैं, गवनाने वाली कोई बात नहीं है, certain advantages which are as follows, ठीक है ये जितने भी मैं advantages disadvantages दिखवा रहा हूं, प्रीज इसको एक बार करते रहे हैं, इस सारे के सारे एक बार पढ़ जो, more than enough है, इतना detail में अपने गुषने का नहीं है, चार हमने features पढ़े, पहले हमने premise पढ़ा, तीन points का, फिर हमने, समझ लिया कि बाई, examples पढ़े, railways यह दूर दर्शन है, फिर हमने features पढ़े, उसके बाद हम का सबसे last point, अरे यह departmental undertakings form क्यों होती है, establish होती है, to smoothen the operations of the government, hence उसी का implication है, these undertakings facilitate the parliament to exercise effective control over the operations, parliament का यहां पे मतलब है, government, पार्लिमेंट का यहां मतलब है, government, these undertakings facilitate the government to exercise effective control over the operations, इसके मतलब यह allow करती है, government को यह जितने भी operations country में हो रहे हैं, अगर कोई यह unnecessary cheese है, जो कोई चीज है, जो unnecessarily किसी देश में carry out हो रही है, तो departmental undertakings वहां पे setup की जाती है, और उनको कोई ऐसी चीज जो भी requirement पप्लिकी उनको उस पर cater किया जाता है, railway क्या है, railway या railway lines इतनी जड़ा slow बिछा ही जा रही है, railway lines बिछाने का मतलब, इतनी जगा हमारा railway network क्यों vast होता जा रहा है, क्योंकि हमें पता है, गाउं गाउं में railway networks नहीं है, जैसे railway network हो जाएंगे, वहां पे गाउं से शहरों की connectivity अच्छी हो जाएगी, employment strong होगी, growth अच्छी हो जाएगी, और और growth अच्छी हो जाएगी, right, समझो क्या बोल रहा हूं, hence, मैं यह ज़रूर बोसकता हूं कि यार, तो मैं यह ज़रूर बोसकता हूं कि undertaking जो है, यह facilitate कर दिये, government को, in short, railways बनाएं इसरे जा रही है ताकि वो government की भी कुछ undertaking, जो government का role है, उसको भी facilitate कर पाएं, और government इनको establish इसने कर रही है, क्योंकि government उचाती है, एक एक जगा हमारा presence हो, government का intervention, जितना ज्यादा presence होगी, government की undertaking की, in short, departmental undertakings की, जितनी ज्यादा presence होगी, उतना government वहाँ पे involved हो सकती है, normal day-to-day affairs के अंदर, यहा आ रही है, day-to-day affairs को involved होने, these ensure a high degree of public accountability, बहुत बढ़िया, sir, जो departmental undertakings है, यह high degree of public accountability है, क्योंकि सारा का सारा का सारा किसके परवीव में आ रहा है, government के परवीव में आ रहा है, तो हर चीज काफी transparent है, government अपना budget, parliament के सामने रखते है, government अपना report हर साल दिखा रही होती है, तो हो सारी अच्छे सिफ transparent दिख जाती है, क्योंकि वो government के अंटरा की है, और government public को बताती है, कि यह यह list हमने काम किया, इस बार, यह हमारा manifesto है, तो इसकी वज़े से एक high degree of public accountability, इंस्टिल हो जाती है, ऐसे undertakings के रहा है, समझ पा रहे हो, ठीक है, the revenue earned by the enterprise goes directly to the government, बहुत बढ़ है, railway ministry को जाने वाला है, और railway ministry अपने पास ही रखती है, railway ministry government budget में, revenue में record कर देती है, government budget एक बहुत बढ़िया चीज है, जो तुम पढ़ने वालो class 12 macro economics में, उसमें बता रखा है, government budget के दो components होते है, receipts और expenditure, receipts में जितना भी government कमा रही है, वो क्या है, government कमारी है, तो national security की जब बात आती है, this form, यह जो departmental undertaking है, it is the most suitable, since it is under the direct control and supervision of the concerned ministry, मतलब कोई भी information leak नहीं हो सकती, कोई भी बात, national security की जब बात आती है, security maintain करके रखनी है, tight करके रखनी है, हमें कोई भी बात, out of league नहीं बोलनी, out of boundary नहीं बोलनी, तो उस case में, गर्वर्मन की कोई enterprise अगर हो आर्मी के जितने भी components होते हैं, जितने भी personas होते हैं, जितने भी people to join army, army, army soldiers जित्कों तुम बोल सकते हो, they are not allowed to access Instagram or Facebook, उनको allow ही नहीं किया जाता, because they want to create a national security, जिनके पास इल्टी सा relevant information है, अगर यह अपनी social life, social media के सो दिखाने लग जाएंगे, तो बवाल मत जाएगा, यह क कुछ भी information जब national security के होती है, उसको government के अंदर, ministry के अंदर establish करना शुरू कर देना चाहिए, ताकि एक national security का level बना रहे, और government का एक डर रहे है, हाँ, government की उपर हाथ है मेरा, मेरे पास एक government job है, और government की में respect करता हूँ, तो यह उस case में, जिस भी ministry के अंदर मैं काम कर रहा हू एक national security का element हमेशा बनने वाला है, हमेशा maintain हैने वाला है, समझ आ गई, सही है जी, next move on करते है, demerits, बहुत बढ़ी है, limitations, demerits, इनको तुम खुछ भी हो सकते हो, limitations अच्छा लगता है बोलने में, क्योंकि यह NCRT का पार्ट है, और NCRT का पार्ट है, तो भई, NCRT ही tape के आना ह कोई guidebook नहीं उठा नहीं, NCRT और ये notes करके आना, कुछ भी नहीं करना अपने को, just a second, एक बार देख ले, कोई scene तो नहीं है, एक बार देख लेते हैं, कोई scene तो नहीं है, perfect answer, चलो जी, सही है, सब चंगा, सब अधिया, done, sir, demerits की बात करते हैं, चलो, departmental undertakings fail to provide flexibility, sir, flexibility नही है, यहां सबसे पहले है, तुम पॉइंट लिख से तो, lack of flexibility, lack of flexibility, which is essential for both operation of business, यहां पर एक तो, business growth, business and taking growth, यह यह बोल रखा है, कि हमारी जो government organizations है, ना, उनके अंदर जो employees है, वो departmental undertaking को धंक से operate करना चाहते हैं, जब भी तुम किसी government bank में जाना, versus किसी private bank में जाना, तुम्हें खुड difference लग जाएगा, तुम्हें खुड difference पता लग जाएगा, कि क्या हो रहा है महां पर, मैं किसी government authority को demean नहीं कर वा हूँ, पर मैं बता रहा हूँ, एक attitude में difference आ जाता है, अरे, इसकी तो government job है, यह तो कहीं नहीं जाने वाला, ऐसा सारा का सारा flexibility, lack of flexibility है, जो की एक essential component है for the smooth operation of the business, अगर एक business flexible नहीं रहेगा, नहीं चीज़े अटॉप नहीं करेगा, नहीं नहीं जागा, नहीं बातों को नहीं समझेगा, नहीं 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 लेगा, तब तक भईया, काम भी चलने वाला, तो lack of flexibility 100% है, departmental undertakings में 100% lack of flexibility होती है यह तुमने कहीं भी department store में चले जाना, कहीं भी government enterprise में चले जाना, महा में तुमने देखने को मिल जा है, इसका मतलब lack of flexibility का एक और मतलब यह भी हो सकता है, कि आपकी technology इतनी अच्छी यूज नहीं कर रखती, flexible क्या है, कि यह नया फूना है, एकदम मैंने चलाना सीखिया, त और हम तो अच्छी इंप्लोई और दीपार्मेंट तो अच्छी जए बहुत बड़ा फैक्टर है, चलो यार, अभी तो हमने बात करीगी, employees इतने अक्टिव नहीं है, departmental undertaking ए, let's say, कुछ ना कुछ active employees है भी, हर जगा ना कुछ अक्टिव नहीं हो सब्सक्राइब, बहले ही, तो हम सकते हैं तो हम सकते हिए यह दोड़ी जोड़ी को अप्रेनी होता है नेगेटिब बात है राइट इस एंटरप्राइज आर अनेबल तो टेक एड्वांटेज आप बिसनस ऑपर टूरिटी सिमिलर बात अब तुम मानों के नी फिर्स पॉइंट जिए नहीं चीज़ अडॉप नहीं कर पारें सेकिन हमें अलाओ टीनिया इंडिपेंटेजिशन ले ओवर कॉश्यस एंड कंजर्बेटिव अप्रूबल डेस नॉट अलाओ देम टेक रिस्की वेंचर भाईया गवर्मेंट करती है ना रिस्क नी लेस्क हमें रिवार्ड चाहिए निया में रिटर्न चाहिए नी हम तो ग्रैजुली ग्रोव करेंगे हम एकदम मैसिव ग्रोथ से मार्केट में दरती है या मिनिस्ट्री की पोर्स होता है वही बहीं एक जोल लगा रहता है मिनिस्ट्री ने बोला है ऐसे कोई ऑगनाज़शन फुलेगी वह यह काम तरेगी तो उनका में परपस एकॉनमिक प्रॉफिट मेकिंग ही इसले वह रिस्क जादा ले सकते हैं प अगर आपको चोटी से चोटा डिसीजन देना है उसके लिए आपको बहुत बड़ी अथोरिटी के पाँ जाना पड़ता है उससे साइन करवाना पड़ता है और तुमने कोई प्लान सोचा और तुमने का बहिए यह पांट दिन के अंदर करना पड़ेगा उन्होंने तो वह जो जो फर्स स्कूवर एडवांटेज है वो नहीं हो फाता अंड डिपार्टमेंटल अंडर्टेकिंग कभी भी ग्रोथ के लिए काम करना है नहीं सारी क्योंकि महां पे रेट्टेविसम है आजा तुम एक पब्लिक बैंक पर जाओ या पब्लिक इंटरफाइस पर जाओ या किसी भी सर इस टेबल बजाओ आपको लोन मिल जाएगा आपको सेक्योर्टी रखने पड़ेगी बड़ा को लोन मिल जाएगा महां पे क्विक इंटरेसल होता है मज़ा आगया हमारे पास किसमर आया है यह मैं प्राइविट वालों की बात कर रहा हूं पब्लिक वालों में नहीं बॉल प्रेसेंट बहुत डी मेरिट है कुछ ना कुछ ऑपरेशन में लग्रेंटाइज को डिसर्वांटेज वजाया जा रहा है यह सारा का सारा आपको क्लियर हो गया होगा यह सारा का सारे यार आप एक बर पढ़ सकते हो मैंने सारे के सारे वीचर्स अमने फीचर्स कर दि अगर आपने तक दूनिया के बेस्ट नोट्स आपको बिल रहे होंगे पर क्लास 11 हमारे याँ टेलिग्राम ग्रूप भी आया है कॉमर्स वालों के लिए स्पेसिपिपिली टेलिग्राम ग्रूप फोलड़ का है लिंक डिस्क्षिन बॉक्स माँ आपको बिल जाएगा अगर आपने देखे तो जाके देख लो और अगर आपको मिल नहीं रहे भाईया प्लेलिस में नहीं दिख रहे हैं पता नहीं इस चैनल पर कहा है तो गवराओ मत लाइब निगल जाओ यह नहीं होने क्लास 11 का कॉमर्स रूप अलग है क्लास 11 का क्लास 11 आपको मिल जाएंगे और अगर आपको क्लास की नोडिविकेशन देए कि हमारी क्लास कब कब हो जी है आप यहां से ले सकते हो सब्सक्राइब करेंगे और अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रू करना अगर आप चैनल पे नहीं हो तो प्ली सब्सक्राइब जरू की जल्दी मुलागात होगी आप अगर देए